हेलो बच्चों, welcome to Let's Crack UPSC CSE Hindi on India's largest online learning platform Unacademy. India के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Unacademy पे आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग एक बहुत इम्पॉर्टेंट डिस्कशन करने जा रहे हैं जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट से रिलेटेड है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय विवाद से रिलेटेड है। मैं, अ, मैंने आप लोगों के लिए एक न्यू सीरीज स्टार्ट किया है, जिस सीरीज के अंतर्गत हम लोग देखने जा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट डिस्प्यूट्स। उसी के बारे में मैं आज आप लोगों को फर्स्ट सीरीज का टॉपिक पढ़ाने वाला हूं। बच्चों, मेरा नाम है Nishant Srivastav, वर्ष 2000 से इस क्षेत्र में कार्यरत हूँ। Agastya IAS, Kumar IAS, Aparajita IAS, Paramount IAS mission जैसे संस्थानों के माध्यम से मैं अपनी सेवाएं प्रदान कर चुका हूं। वर्ष और बाई क्वालिफिकेशन एम ए एम फिल हूँ। बहुत सारे मैगजीन्स में आर्टिकल्स लिखे हुए हैं। आप मुझे T dot me Unacademy underscore Nishant Srivastava पे फॉलो कर सकते हैं, जो एक टेलीग्राम का लिंक है, जिससे मेरी क्लास के अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहेंगे। बच्चों, आप स्पेक्ट्रा निशांत 7339 ये मेरे लिंक पे आप विजिट कर सकते हैं। ये मेरा profile link है, इस पे आपको मेरे जितने ऐप पे क्लासेस हैं वो मिल पाएंगी, आप इसको कर सकते हैं। बच्चों, Unacademy का लर्निंग ऐप आपको अनलिमिटेड बेनिफिट्स देता है, जिसमें, अ, जिसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, जो गूगल प्ले स्टोर से Android वर्जन के लिए डाउनलोड किया जा सकता है और ऐप स्टोर से एप्पल वर्जन के लिए स्टार्ट किया जा सकता है, डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें डेली लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, लाइव टेस्ट सीरीज मिलेंगे। लाइव टेस्ट सीरीज के अलावा आपको अनलिमिटेड एक्सेस, जो कि आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन का एक्सेस देता है, वो आपको मिला करेगा। बच्चों, इसके लिए आपको Unacademy का Subscription लेना पड़ता है। Unacademy का Subscription लेते ही 100 प्लस टॉप Educators के साथ आप मिल सकते हैं। 15,519 प्लस कोर्सेज का एक्सेस ले सकते हैं, जिसमें सारे segments polity, governance, IR, geography के साथ साथ history, optional courses, current affairs, Indian economy जैसे सब्जेक्ट्स को आप देख सकते हैं। बच्चों, Subscription दो तरह के होते हैं। एक प्लस कोर्स का Subscription, जिसमें आपको live classes, test series, unlimited practice और स्ट्रक्चर शेड्यूल मिलता है, जिसके लिए 49,500 की फीस रखी गई है। और इसके लिए आपको मेरे कोड का यूज़ करना पड़ेगा, जिससे कि आपको 10% का इंस्टेंट ऑफ मिलेगा और यही कोर्स आपको 44,550 में मिल सकता है। बच्चों, आइकॉनिक Subscription एक यूनिक फीचर है, जिसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पर्सनलाइज गाइड, पर्सनलाइज मेंटोर मिलते हैं, जो आपकी तैयारी को पूरी तरह से इस्टेब्लिश कराते हैं, एक।
डायरेक्शन में लेके चलते हैं। आपको डेली मेंस के क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस कराई जाती है, स्टडी प्लानर होता है और पर्सनलाइज्ड फीडबैक दिया जाता है। वर्तमान में इसकी फीस 69,500 है। बच्चों 25 तारीख से, इस 25 जनवरी से इसकी फीस बढ़ने वाली है। बिफोर इट हाइक आप इसे इमीडिएटली ले लीजिए अगर आप प्लान कर रहे हैं तो। और निशांत वन कोड का यूज़ आप करें तो आपको 10% ऑफ में ये 62,550 में मिल जाएगा। टू इयर्स 96,000 में मिल जाएगा और थ्री इयर्स के लिए 126,900 में आपको ये अवेलेबल होगा। बच्चों आप सिर्फ ऑप्शनल अगर आपने पढ़ना है तो उसके लिए भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिसकी फीस है 27,500 रुपीज़, जो कि आप 24,750 में ले सकते हैं। टू इयर्स 36,000 में और थ्री इयर्स के लिए 45,000 इसका कॉस्ट होगा। बच्चों 18 जनवरी से एक नया बैच लॉन्च किया जा रहा है जो 2021, 2022 और 2023 के एस्पिरेंट्स के लिए है और इस बैच को आप 18 जनवरी से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको मेरे कोड निशांत वन का यूज़ करना होगा, जिससे 10% का डिस्काउंट मिले। ये बैच 6 महीने के लिए अगर 2021 के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए है, 2 इयर्स के लिए जो बच्चे 2022 के लिए हैं और जो बच्चे 2023 के लिए हैं उनके लिए भी स्टार्ट किया गया है। इसमें एक एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम भी स्टार्ट किया गया है जो कि आप ले सकते हैं। 25 तारीख से, जैसा कि मैंने बताया, आपके आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की प्राइस हाइक होने वाली है। बच्चों अब हम लोग मोस्ट अवेटिंग टॉपिक, बहुत सारे छात्रों के अनुरोध पे इस टॉपिक को लेके आया गया है जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट से रिलेटेड है, जो कि आईआर का पोर्शन है और इसमें आप लोगों को पढ़ना है। कुछ इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स में आज जो मेरा टॉपिक है जो सीरीज वन का है, that is what, that is today's topic is South China Sea dispute, दक्षिण चीन सागर विवाद। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इधर बहुत ज़्यादा चर्चा में भी रहा है। आज हम लोग देखेंगे कि South China Sea Dispute है क्या। Basically South China Sea Dispute की अगर आप बात करते हैं तो South China सी समुद्री सीमा विवाद है जो कि चीन और साउथ ईस्ट एशियाई देशों के बीच में है। मेजरली इसमें वियतनाम, फिलीपींस और ब्रुनेई, मलेशिया जैसे देश शामिल हैं, लेकिन और भी इसमें बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे डिस्प्यूट्स हैं। इन डिस्प्यूट्स का रीजन क्या है, ये डिस्प्यूट्स क्यों हैं, ये हम लोग जानेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों को कुछ चीज़ बताऊं कि अभी इस सीरीज के अंतर्गत जो 20 तारीख को मैं एक नया टॉपिक लेकर करके इसमें आऊंगा, जिसमें नेपाल के साथ जो काली रिवर डिस्प्यूट है वो होगा, आपको तिस्ता रिवर डिस्प्यूट है वो होगा, और साथ ही सर क्रीक डिस्प्यूट के बारे में बताया जाएगा। ये सीरीज टू का पोर्शन होगा जो कि 20 जनवरी 2021 को शेड्यूल्ड है। ये कब शेड्यूल्ड है? ये शेड्यूल्ड है बच्चों 20 जनवरी 2021 को। तो इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, इसमें आपके बहुत सारे करंट टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें भी कवर अप होंगी और इंटरनेशनल जो चीज़ें हैं उनको जानने में मदद मिलेगी। ये पेपर टू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अपकमिंग जो प्रिलिमिनरी है उसमें भी आपके करंट में बहुत सारा हेल्प करेगा। पहले इसका एक छोटा सा बैकग्राउंड। South China सी एक मार्जिनल सी है जिसको हम लोग सीमांत सागर कहते हैं। ये एक मार्जिनल सी है, सीमांत सागर। अब ये जो सी है, इस सी के साथ में अगर हम लोग देखें तो ये प्रशांत महासागर का हिस्सा है, यानी कि पैसिफिक ओशन जो है उस पैसिफिक ओशन का ये एक बहुत बड़ा सा हिस्सा है। और अगर हम लोग बात करें तो ये मलक्का जो स्ट्रेट है, जिसको हम लोग जल डमरू कहते हैं, वहां से लेके साउथ वेस्ट के ताइवान तक फैला हुआ है। यानी ये मलक्का से लेकर करके ताइवान तक फैला हुआ है और इसमें चीन, Taiwan, Philippines, Malaysia, Brunei, Indonesia, Singapore, Cambodia और थाईलैंड, वियतनाम जैसे देश शामिल हैं। बच्चों, इसके लिए मैं आपको एक मैप दिखाता हूं। इस मैप को, इस South China सी का अगर आप देखेंगे तो आपको और भी क्लियरिटी आएगी। आपको मालूम होना चाहिए कि दक्षिण चीन सागर एक साउथ वेस्ट साउथ ईस्ट एशिया में पश्चिमी प्रशांत महासागर की शाखा है, जो कि चीन के दक्षिण में है, वियतनाम के पूर्व और दक्षिण में है, फिलीपींस के पश्चिम में, ब्रुनई के उत्तर में, और जो मलय प्रायद्वीप है इसके पूर्वी तट और थाईलैंड की खाड़ी भाग से घिरा हुआ है। ये है इसका एरिया। ये है बच्चों, अगर आप देखें तो South China सी का एरिया। मैं आपको इसमें बताऊं, देखो ये चीन का इलाका है यहाँ, और ये चीन के दक्षिणी भाग में ये एक सागर है। जैसा कि मैंने बताया कि ये सागर आप अगर देखते हैं तो ये यहाँ से स्टार्ट होता है, ये पूरे का पूरा रिजिम है, ये जो पूरा का पूरा रिजिम है ये स्टार्ट होता है और यहाँ तक जाकर कर करके फैलता है। वियतनाम इस क्षेत्र पे अपना आ, देखो मैं दोनों चीज बताऊं, वियतनाम ये जो ब्लू लाइन से घिरा हुआ क्षेत्र है, इस क्षेत्र पे अपना दावा करता है। ये जो घिरा हुआ है ये इस क्षेत्र पे वियतनाम का क्लेम है, ये पूरा इलाका वियतनाम का क्लेम का एरिया है। मलेशिया जो है वो यहाँ पे क्लेम कर रहा है, जो ब्रुनोई है वो यहाँ पे क्लेम कर रहा है। ये पूरा इलाका ब्रुनोई के क्लेम का इलाका है, ये इलाका ब्रुनोई के क्लेम का है। ये जो स्पार्टले आइलैंड है, इस स्पार्टले आइलैंड पे चीन का आधिपत्य है। ये जो पार्सल आइलैंड है, इसको अगर हम लोग देखें, ये पार्सल आइलैंड, इस पर भी अभी वर्तमान में चीन का नियंत्रण है। स्प्रेटले और पार्सले जैसे प्रमुख महाद्वीप पे चाइना का अभी भी दावा है। बेसिकली क्या है, परेशानी कहाँ से उठ के आ रही है और क्यों उठ के आ रही है, ये मैं बात करूं। बच्चों, कुछ आइलैंड्स जो इस सागर के हैं उस पे चीन ने अभी अपना प्रभुत्व रखा हुआ है, चीन के नियंत्रण क्षेत्र में है, जिसमें से कि मुख्य रूप से ये पार्सल आइलैंड है और दूसरा ये स्प्रेटले आइलैंड। इनके कई भूभाग पर चीन का नियंत्रण है। चीन कहता है कि अगर हमारा इस क्षेत्र पर नियंत्रण है तो इसके लिए नाइन डैश लाइन का एक तर्क दिया गया है। Basically nine dash line, nine dash line कहाँ पे है, तो नाइन डिग्री के आसपास में ये है। जो अगर हम लोग बात करते हैं तो ज़ीरो डिग्री यानी भूमध्य रेखा से ऊपर जब आप आएंगे तो नौ डिग्री के आसपास का जो क्षेत्र है इस पे चाइना का प्रभुत्व है, चाइना का क्षेत्र है। आप अगर देखें तो ये दक्षिण चीन सा, चीन सागर को अगर हम लोग देखते हैं तो ये प्रशांत महासागर की एक शाखा से जुड़ा हुआ है। और चीन के ये अगर हम लोग देखते हैं तो किस भाग में आ रहा है, तो चीन का ये दक्षिणी भाग है। आप लोगों को ये दिखाई दे रहा होगा, ये चीन का ये कौन सा भाग है, दक्षिणी भाग है, ये साउथ पार्ट है। वहीं अगर हम लोग बात करें तो ये जो वियतनाम है उस वियतनाम के किस भाग में है, तो पूर्वी भाग में है। ये देखिए, ये है वियतनाम का इलाका और इस इलाके में मैं थोड़ी सुविधा के लिए आप लोगों के कलर को चेंज कर लूं, ये इसके पूर्वी क्षेत्र में है, ये वियतनाम के पूर्वी क्षेत्र में। और दक्षिण में भी पूर्व और दक्षिण का पार्ट है ये, मतलब साउथ वेस्टर्न रीजन का ये पार्ट है।
अगर हम लोग बात करें फिलीपींस की, तो फिलीपींस के पश्चिम में ही ये फिलीपींस का पूरा इलाका है। इस फिलीपींस के अगर हम लोग देखें, मैं फिर से आपको एक बार अलग कलर में दिखाऊं तो आपको ये पता चल जाएगा, ये फिलीपींस के पश्चिमी भाग में आता है। जो ब्रुनोई आइलैंड है इसके उत्तर में आता है, ये है ब्रुनोई आइलैंड, और ब्रुनोई के ये कहाँ पे आता है, उत्तरी भाग में आता है। मलय प्रायद्वीप जो है उसके पूर्वी तट पर आता है, और थाईलैंड खाड़ी जो है उस थाईलैंड खाड़ी के दक्षिणी भाग से घिरा हुआ है। ये इसका पूरे का पूरा इलाका है। ताइवान स्प्रिटले आइलैंड पे वो भी अपना दावा करता है, ताइवान का दावा है स्प्रिटले आइलैंड पे। दूसरी तरफ में स्प्रिटले आइलैंड पे आप देखते हैं तो चाइना भी अपना दावा प्रस्तुत करता है, क्योंकि चाइना के अभी नियंत्रण में है। फिलीपींस का जो ईईजेड का इलाका है, फिलीपींस के जो इकोनॉमिक जोन जो है, उस इकोनॉमिक जोन का ये इलाका है, तो ऑब्वियस सी बात है कि फिलीपींस भी इसमें है। तो कहने का मतलब दक्षिण चा-, चाइना जो सी विवाद है, इस दक्षिण चाइना सी विवाद की अगर आप बात करते हैं तो इसमें एक नहीं बल्कि अनेक देश इन्वॉल्व हैं, जो कि चीन के साथ साथ अगर हम लोग बात करें ताइवान को देख लीजिए आप, फिलीपींस को देख लीजिए, मलेशिया को देख लीजिए, ब्रुनई को देख लीजिए, इंडोनेशिया को देख लीजिए, इवन सिंगापुर, कंबोडिया, थाईलैंड और वियतनाम, सारे जितने भी देश हैं इसको लेकर के अपना अपना दावा कर रहे हैं। अब हम लोगों को ये जानना आवश्यक है कि इसमें है क्या क्या। तो देखो, सबसे पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि इसके चारों तरफ में ये लैंड्स हैं। चाइना का मेन लैंड है, हेनियन का मेन लैंड है, ताइवान, वियतनाम, फिलीपींस का वेस्ट, और मलय पेनिनसुला है जो कि ईस्ट एंट्रेंस पे आता है और स्ट्रेट ऑफ सिंगापुर तक है। ये अगर हम लोग देखें तो बेटनम आइलैंड्स हैं और नॉर्थ कोस्ट सुमात्रा का, जावा सुमात्रा का और ब्रुनोई आइलैंड का, ये हिस्से पे ये विवाद चल रहा है। बेसिकली क्या है कि इसमें कुछ ऐसे राज्य हैं जो कि राज्य चाइना के साथ में अपनी समुद्री सीमाओं को शेयर करते हैं, क्योंकि समुद्र में जो चाइना है उस चाइना के साथ में कई राज्यों की सीमाएं मौजूद हैं। अगर हम लोग उत्तर से दक्षिण की तरफ देखें तो चाइना के साथ साथ ताइवान, ताइवान पे भी चाइना अपने गणराज्य का दावा करता है। फिलीपींस की आप बात करते हैं, मलेशिया, ब्रुनोई, इंडोनेशिया और वियतनाम। इसकी अगर प्रमुख नदियों की बात करें तो इसकी प्रमुख नदियों में Pearl, Min, Julong, Red, Mekong, Rajang, Pahang, Agno, Pampanga और पासिंग नदियां, ये जो हैं इनकी नदियां हैं जो कि उस इलाके की मेजर रिवर्स हैं। बच्चों, ये सारी चीजों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि न सिर्फ मेंस में बल्कि प्री में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्वेश्चंस ये पूछा जा सकता है और इसको आप मैप के थ्रू इन नदियों को जरूर देखिएगा। इसलिए देखिएगा क्योंकि क्या होता है, कई बार यूपीएससी प्री में एक मैप दे देता है, उसमें वन टू थ्री फोर की मार्किंग कर देता है और उस मार्किंग के बाद में आपको वहां पे जो नदियों का नाम पूछा जा सकता है कि यहाँ कौन सी नदियां कौन सी चीज पे कर रही हैं। आपको इसमें मैप बना करके दिया जा सकता है जिसमें कि आपको सारे जितने भी कंट्रीज हैं उन कंट्रीज का नाम पूछा जा सकता है। तो बच्चों ये इस दृष्टिकोण से भी आपको देखना पड़ेगा। ये आईआर के साथ साथ प्री के लिए भी एक महत्वपूर्ण एक हॉट टॉपिक है, जिस टॉपिक में कहाँ पे परेशानी हो रही है, जो चाइना है अपना प्रशांत महासागर में प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास कर रहा है, उसी का ये विरोध हो रहा है। अगर हम लोग बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये जो दक्षिण सागर, चीन सागर है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो इसका आर्थिक दृष्टिकोण बहुत महत्वपूर्ण है। आप देखते हैं प्रशांत महासागर का ये इलाका है, अगर हम लोग बात करें तो दुनिया का वन थर्ड जो व्यापार है, समुद्री व्यापार है, वो यहां से चलता है। तो इसके आर्थिक महत्व को आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इसका आर्थिक महत्व है। और इस आर्थिक जो, अ, इलाका है, जो इकोनॉमिक, अ, जो इसका इंपॉर्टेंस है, ये आप इसी से लगा सकते हैं कि लगभग per year three trillion American dollar से अधिक का जो गुड्स है वो वहां से पास होता है। मतलब आप समझ में आ गया होगा कि इसका आर्थिक महत्व कितना बड़ा है, क्योंकि इस इलाके पे अगर आप अगर देखते हैं तो ये इलाका पूरी तरह से नौ परिवहन के लिए, समुद्री परिवहन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट इलाका है। इसको हम पूरे के पूरे जल मार्गों की लाइफ लाइन भी कह सकते हैं। This is known as life line of sea trade. Sea trade का ये लाइफ लाइन माना जा सकता है। आपको अगर पता होना चाहिए एक और चीज कि यहां पे बहुत बड़े ऑयल एंड नेचुरल गैस का भंडार भी है जो इसके सी बेड में है। इसके जो समुद्री इलाके हैं वहां पे बहुत बड़ा ऑयल एंड पेट्रोलियम गैस का भंडार है। आपको मालूम होना चाहिए विश्व में अगर सबसे ज्यादा किसी चीज को लेकर करके कोई प्रतिस्पर्धा है, कोई, अ, युद्ध होते रहते हैं या मतलब जो भी टेंशन्स चल रही हैं, चाहे वो खाड़ी देशों का टेंशन हो या अम-, अमेरिका का, आप अगर देखते हैं इन्फ्लुएंस खाड़ी देशों, पश्चिमी एशियाई देशों में, तो उसके पीछे रीजन है कि फॉर्चुनेट अनफॉर्चुनेट दोनों कंडीशन अगर हम लोग बोले तो वहां का तेल समृद्ध होना। और अब यहां पे इस इलाके में, एशिया में बहुत बड़े ऑयल एंड, ऑयल रिजर्व्स हैं, नेचुरल गैस रिजर्व्स हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि इसको लेकर करके सारे लोग सेंसिटिव होंगे।
साथ ही चूंकि ये एक ऐसा इलाका है जहां फिशरीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, यहाँ फिशरीज को बहुत, जिसको हम लोग बोलें तो बहुत ज्यादा मात्रा में सी फूड्स प्रोडक्ट्स होते हैं यहाँ पे, और फिशरीज बहुत ज्यादा हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम लोग बात करें साउथ ईस्ट एशिया की, तो साउथ ईस्ट एशिया में जो ज्यादातर लोग निर्भर हैं अपने फूड्स के लिए, तो उनका जो फूड है वो मेजरली सी फूड्स है। और वहां पे चूंकि खेती का उतना ज्यादा, अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे फूड ग्रेन्स उतने ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए सी फूड्स वहाँ पे ज़्यादातर लोग जो है फूड सिक्योरिटी के लिए कार्य करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में इस इलाके का महत्व आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये इलाका क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों लोग इस पे बहुत ज्यादा अपने पूरी के पूरी सारे लोग इस जगह पे, इस जगह के लिए लालायित हैं। ये पॉइंट आप लोगों को अब मेरा ख्याल है कि क्लियर हो गया होगा कि what is the basic reason of it. बच्चों अगर हम लोग बात करें तो South China जो एरिया है, ये टेरिटोरियल एरिया है, इस सी पे बहुत सारे देशों ने अपने क्लेम्स किए हैं, बहुत सारे देशों का दावा है। इस तरह का, का जो दावा है, इससे जो राज्य हैं, आसपास के जो देश हैं, इन देशों में जो एशिया के सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में से एक होने के कारण ये भविष्य का संघर्ष बिंदु माना जा रहा है। चाइना यहां अपना प्रभुत्व बना करके क्या करना चाह रहा है, अपनी एक तो समुद्री शक्ति में अपने आप को यहां पे मजबूत करना चाहता है, साथ ही प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाना चाहता है। अगर हम लोग बात करें पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना जो पीआरसी है और रिपब्लिक ऑफ चाइना जिसको आरओसी कहते हैं, ताइवान के रूप में जाना जाता है, दोनों पूरे क्षेत्र में अपना अपना दावा करते हैं। और ये बेसिकली जो डैश्ड लाइन है, जो नाइन मैंने बताया कि डॉटेड लाइंस, उसको क्षेत्र में करते हैं। दोनों अपने अपने दावे को कहते हैं और दोनों कहते हैं कि जी ये जो वर्चुअल ओवरलैप है इस लाइन का, ये हमारा क्षेत्र है और ये हमारे क्षेत्र में सारी चीजें हैं। बेसिकली दक्षिण चीन सागर की आप बात करते हैं तो इसके दो प्रमुख द्वीप हैं, स्प्रेटले और पार्सल, और जो कि मैंने अभी अभी आपको मैप में दिखाया। इसमें अगर हम लोग बात करें तो चीन अपना दावा व्यक्त करने के लिए क्या करता है, जो नाइन्थ लाइन है उसका तर्क देता है और वो कहता है कि ये बेसिकली कोई समुद्री विवाद नहीं है और ना ही कोई सीमा का विवाद है, बल्कि ये विवाद तो पूरी तरह से जो चीन है उस चीन की संप्रभुता का है, ये हमारी जो सोवरेनिटी है इस सोवरेनिटी से जुड़ा हुआ मामला है। इसमें जितने भी देश हैं उन देशों का कोई रोल नहीं होना चाहिए, इसमें अगर कोई देश क्लेम कर रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं।
अब इस चीज को देखते हुए अगर हम लोग बात करें, सबसे पहले ये विवाद उठकर कर करके आता है तब जब फिलीपींस इसमें इन्वॉल्व होता है। फिलीपींस ने क्या किया, दक्षिण चीन सागर विवाद को लेकर करके जो इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल है उसके समक्ष अपना दावा प्रस्तुत किया। तो ये कहां से शुरुआत होती है, जब फिलीपींस ने कहा कि भाई ये जो दक्षिण चाइना सी है वो चाइना सी, ये बेसिकली चाइना इस पे अपना प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास कर रहा है, लेकिन ये एक ओपन इलाका है, दूसरा कि ये कई देशों की संप्रभुता से जुड़ा हुआ मामला है और चाइना अगर यहाँ पे किसी भी तरह का अगर नाइन डैश लाइन का दावा करेगा तो वो स्वीकार नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये अंतरराष्ट्रीय जो अगर हम लोग बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय जो विधि बनी हुई है उस विधि के अनुसार इसका फैसला होना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने फिलीपींस के इस दावे को स्वीकार किया और चीन के दावे को खारिज कर दिया और कहा कि जो नाइन डैश लाइन का जो आपका दावा है वो दावा सही नहीं है। मगर चाइना ने इस क्षेत्र में क्या किया, वो अड़ जाता है और चाइना अधिकरण यानी जो ट्रिब्यूनल है उस ट्रिब्यूनल के मामले जो उनके दावे हैं, निर्णय हैं, उनको मानने से इनकार कर देता है। अब अगर हम लोग बात करें कि भाई विश्व में शांति स्थापित करने के लिए, विश्व में हर देश एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करे, इसके लिए पूरे विश्व में क्या है, एक रूल बेस वर्ल्ड ऑर्डर, जिसको हम लोग कहते हैं रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर को हम लोग अगर कहें तो नियम आधारित विश्व विचार, ये बनाया गया था। देखो बच्चों, गवर्नेंस जो संगठन है, इन सब का मुख्य उद्देश्य होता है कि शांति स्थापित करा करके कार्य किया जाए। तो लेकिन ये शांति स्थापित कैसे होगा, तो इस शांति की स्थापना के लिए आवश्यक है कि जो भी देश हैं वो सारे विश्व के देश एक सामान्य नियम का पालन करें, जिसको हम बोले जनरलाइज जो रूल है उस जनरलाइज रूल का पालन करें, जिसको हम लोग जनरल रूल कहें, तो इस जनरल रूल का पालन करें। लेकिन क्या होता है कि इस जनरल रूल में सारे जितने भी देश हैं वो सारे देश को शामिल होना चाहिए और इसीलिए यूएनओ की भी स्थापना की गई और यूएनओ ने विश्व के लिए एक सामान्य नियम बनाया, जिसको हम लोग मोटा मोटी से कह सकते हैं कि एक मोटा मोटा सा नियम बनाया कि ये चीजें जो होंगी इसको माना जाना चाहिए और कोई भी विवाद हो तो आपस में लड़ाई करने से बढ़िया कि आप क्या कार्य करें, तो आप चल कर करके जो अधिकरण है अंतर्राष्ट्रीय अधिकरणों के पास जाएं, जो ट्रिब्यूनल्स है उसके पास जाएं। जो ट्रिब्यूनल्स होती हैं वो मध्यस्थता का काम करती हैं। अब इन ट्रिब्यूनल्स में अगर मान के चलिए कोई फैसला आता है तो इसको सभी देश स्वीकार करेंगे, तभी विश्व में क्या होगा, एक शांति स्थापित रहेगी और जो विश्व है वो एक सामान्य परिनियम पे चालित होता रहेगा, यानी कि चलता रहेगा। और उसमें अगर हम लोग बात करें तो आप देखते हैं तो जो चीन है वो यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का एक स्थायी सदस्य है, इसके पास अस्थायी सदस्यता है। और अगर अस्थायी सदस्य होकर के ये स्वीकार नहीं करे, अगर दावे को स्वीकार नहीं करे, तो विश्व में जो नियम आधारित विश्व विचार है, जो रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर है, उसका तो पालन जो स्थायी देश है वही नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए क्या किया जाता है, इसलिए कहा जाता है कि चाइना को इसके दावे को स्वीकार किया जाना चाहिए। अब पहले हम लोग ये देखते हैं कि चाइना और ने किस तरह से अब उस अंतर्राष्ट्रीय जो अधिकरण है उस अधिकरण के दावे को अस्वीकार कर दिया, उनके निर्णय को अस्वीकार कर दिया। लेकिन इसमें अन्य देशों के क्या दृष्टिकोण हैं, उन दृष्टिकोणों को भी हमें जानना जरूरी है। तो देखिए, अगर हम लोग बात करें तो इसमें अगर हम लोग देखते हैं तो ये मुख्य बिंदु आपको नजर आते हैं कि कहां-कहां ये मुख्य बिंदु हैं। सबसे पहले दक्षिण एशियाई देशों का दृष्टिकोण की हम लोग बात करें तो दक्षिण एशियाई देशों में भी समान दृष्टिकोण नहीं है। अगर हम लोग बात करें वियतनाम की, तो ये जो वियतनाम है, वियतनाम और फिलीपींस, ये तो चीन का प्रत्यक्ष रूप से प्रत्यक्ष विरोध कर रहे हैं। ये सीधा विरोध कर रहे हैं कि इस क्षेत्र में चीन का कोई भी रोल नहीं होना चाहिए। और ये चीन के दावे को अगर हम लोग बोले तो बिल्कुल खारिज करने की कंडीशन में ये चीन के दावे को मानते ही नहीं है, इस देश को स्वीकार ही नहीं करते। दूसरी तरफ मलेशिया और सिंगापुर की अगर आप बात करते हैं तो वो सामान्य तौर पर अपने आप को तटस्थ दृष्टिकोण अपनाते हैं। तटस्थ दृष्टिकोण जब अपना रहे हैं तो ये प्रश्न उठता है कि भाई इनका भी बहुत बड़ा हित शामिल है, लेकिन फिर भी अपने हितों को वो दरकिनार क्यों करने की कोशिश कर रहे हैं। तो कुछ आलोचकों का ये कहना है, कुछ लोगों का ये मानना है कि चीन ने क्या किया है, इन दोनों देशों को आर्थिक सहायता प्रदान की है, बहुत सारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बहुत सारे इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट्स स्टैब्लिश किए हैं। अब जब इन्वेस्टमेंट्स को स्टैब्लिश किए हैं तो देखो चाइना यहाँ पे क्या कर रहा है, कोई भी जितने भी आप देखते हैं जो छल बल सब प्रयोग कर रहा है, यानी येन केन प्रकेन। तो कहा जाता है कि इसने सबसे पहले तो मलेशिया को और सिंगापुर को इस मामले में तटस्थ कर दिया। इसके लिए उसने क्या किया, इस पे अगर आप देखते हैं तो उन, उन्होंने उनको बहुत ज्यादा आर्थिक सहायता प्रदान की, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट प्रदान किया।
अब अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो अगर आप देखेंगे तो इंडोनेशिया, चीन, ताइवान, नाटुना द्वीप समूह के पानी पर अगर हम लोग बात करते हैं जो नॉर्थ ईस्ट का है, उस पर अपना दावा करते हैं। स्कारबो सोल कर करके एक क्षेत्र है, वहां फिलीपींस, चाइना और ताइवान ये एक पार्टी है। अगर हम बात करें वियतनाम, चीन और ताइवान, स्प्रेटले द्वीप में वहां पे जहां पे बहुत ज्यादा पानी है वहां पे अपना दावा प्रस्तुत करते हैं। इसमें लगभग सभी द्वीपों पे वियतनाम और चाइना के बीच में विवाद है, दोनों के बीच में सबसे ज्यादा विवाद है। ताइवान, ब्रुनेई और मलेशिया जो है ये भी इस क्षेत्र के दावेदार हैं। पार्सले द्वीप समूह पे अगर आप बात करते हैं, चीन का ताइवान और वियतनाम के बीच में विवाद है। मलेशिया, कंबोडिया, थाईलैंड और वियतनाम की अगर आप बात करते हैं तो थाईलैंड की जो खाड़ी क्षेत्र है, जो गल्फ और थाईलैंड है, उस पर विवाद है। सिंगापुर और मलेशिया का स्ट्रेट ऑफ जिसको हम लोग बोले जोहर, और सिंगापुर की स्ट्रेट यानी कि सिंगापुर का जो अगर हम बोले जल डमरू, उस पे लेकर करके विवाद है। तो मतलब यहाँ ये जो एरिया है इस South China सी के सभी एरिया पे इन देशों के आपसी विवाद है। और वो विवाद किस लिए है ये भी आपको मालूम चल गया कि कई बारी क्या है कि वहां पे जो क्षेत्र के कब्जे को लेकर करके विवाद है और तेल नेचुरल गैस है उस क्षेत्र पे अगर अपना कोई भी अगर करेगा तो वो नेचुरल रिसोर्सेज से परिपूर्ण हो जाएगा। वहां विश्व के बहुत बड़ी समुद्री जो अगर हम लोग बात करें ट्रेड एंड सी रूट है, उस रूट पे अपना लोग प्रभुत्व जमाना चाहते हैं, उसको लेकर करके विवाद है। अब अगर हम लोग बात करें अंतरराष्ट्रीय जो महाशक्तियां हैं उनका क्या-क्या यहाँ पे आ, सीन है, तो आप अगर देखते हैं तो आ, अमेरिका यूएस का कहना है कि आ, ये सी कम्युनिकेशन लैंड है या रूट है, सी कम्युनिकेशन रूट। बेसिकली विश्व में एक अघोषित सा एक बना हुआ है, आपस में लोगों के बीच में एक सहमति सी बनी हुई है कि जो विश्व का संचार मार्ग है, इस संचार मार्ग पर क्या होना चाहिए, नियम होना चाहिए कि इस पे कोई भी दावा अपना प्रस्तुत ना करे, न ही वहां पे सैन्यीकरण करे। इसके पीछे रीजन है कि इससे क्या रहेगा कि जो व्यापार है वो अक्षुण्ण रहेगा और व्यापार जो है वो किसी द्वारा बाधित नहीं किया जाएगा। जैसा कि आप देखते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर और इन सब की विभीषिका ने ये बताया कि कई क्षेत्रों पे अगर व्यापार अबाध गति से नहीं चलता, ये जितने भी विवाद हुए, आप देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को देखिए, सेकेंड वर्ल्ड वॉर को देखिए, तो ये उपनिवेशवाद जो फैला, ये जो कॉलोनिज्म फैला, उस कॉलोनिज्म का कारण ये नहीं था कि लोगों को अपना पैर दबाने के लिए कोई गुलाम की जरूरत थी कि आप भाई जरा सा ऐसा है कि मैं लेट रहा हूँ, जरा सा मेरा पैर दबा दे, इसके लिए नहीं था।
मुख्य रीजन था व्यापार, व्यापारिक प्रतिबद्धता, कि वहां पे व्यापार, हर व्यक्ति ये चाहता था कि वो अपने ऐसे क्षेत्र को बनाए जहां पे उसके व्यापार की मोनोपोली हो, और उसी मोनोपोली ने ये सारा कार्य किया। आप देखते हैं तो देशों के बीच में, पूरे यूरोपीय देशों के बीच में आपसी टकराव हुए, पूरी दुनिया को जो ये विभीषिका झेलनी पड़ी उसका मुख्य रीजन ही रहा व्यापार। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक सहमति सी बनी कि कम से कम जो संचार मार्ग है, यानी कि जो कम्युनिकेशन रूट्स हैं, उन रूट्स पे कोई भी आदमी, कोई भी देश अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास न करे, वो ओपन फॉर ऑल रहेगा। वहां पे सब लोगों का आपसी, वहां पे सब लोगों को एक्सेस रहेगा, सब लोग उस पे एक्सेस कर सकते हैं, कोई भी आदमी कुछ नहीं कर सकता। लेकिन चाइना अगर इस पूरे इलाके में अगर अपनी सैन्य शक्ति को बढ़ाएगा और इसके दावे को करते हुए कि ये मेरे प्रभुत्व का क्षेत्र है, इसलिए मैं तो भाई यहाँ पे अपना सैन्य शक्ति लगाऊंगा, तो ऐसी दशा में जो मार्ग है उस मार्ग पे एक चाइनीज थ्रेट आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है कि चाइना अब इस दृष्टिकोण से अपना वहां पे प्रभुत्व जमाने का प्रयास कर रहा है। अमेरिका इसके विरुद्ध है। अमेरिका का कहना है कि भाई ये विश्व ने एक जो नियम आधारित विश्व की कल्पना की है, एक जो अगर हम लोग बोलें तो रूल बेस्ड वर्ल्ड की कल्पना की है, उसमें सी कम्युनिकेशन जो लैंड है वो बिल्कुल फ्री लैंड होना चाहिए, वो फ्री एरिया होना चाहिए। इसलिए इस को क्या करना चाहिए, इसलिए इसको यहाँ पे अपना समर्थन या अपना क्षेत्र नहीं रखना चाहिए। वहीं इसके विरुद्ध जो रशिया है, रशिया का कहना है कि भाई ऐसा है कि ये चीन के संप्रभुता का क्षेत्र है, इसलिए यहां पे चीन का मैं समर्थन करता हूं। अब कहने का मतलब है कि ये दोनों महाशक्तियों के बीच में तो ये विवाद होना ही था, क्योंकि रशिया चाइना को इस मामले में सपोर्ट कर रहा है। रशिया चाइना को इस मामले में क्यों सपोर्ट कर रहा है? तो रशिया उसको इस मामले में इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि ऐसी दशा में जो क्रोएशिया का मामला है वो, या अगर हम लोग बात करें तो अगर आप यूक्रेन से जुड़ा हुआ मामला देखते हैं, क्रीमिया से जुड़ा हुआ मामला देखते हैं, तो उसमें चाइना से उसको सपोर्ट की उम्मीद है कि भाई अगर हम लोग South China सी पे उसका सपोर्ट करेंगे तो वही काम क्रीमिया में रूस कर रहा है, क्रोएशिया में रूस का प्रभुत्व उसी तरह से हो रहा है। तो ऐसी दशा में चाइना को वो अगर यहां पे प्रोटेक्ट करेगा तो चाइना उसके हितों का वहां पे प्रोटेक्शन करेगा। पहली चीज तो ये है। दूसरा, रसिया और चीन के बीच इधर बहुत सारी नजदीकियां जो बढ़ी हैं, उस नजदीकियों का कारण सिर्फ और सिर्फ एक है कि जो रशिया है उसका पूरे का पूरा जो व्यापार है दो चीजों पे टिका हुआ है। वो चीजों पे क्या टिका हुआ है, तो एक टिका हुआ है एनर्जी पे।
और हथियारों पे। और अभी विश्व में एनर्जी का सबसे बड़ा जो आयातक है वो है चाइना। तो ऐसी दशा में इन दोनों के इकोनॉमी हित भी मिलते हैं। नेशनल इंटरेस्ट कहां मिल रहा है? तो चाइना जिस तरह से यहां पे अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास कर रहा है, उसी प्रकार रूस प्रयास कर रहा है अपने प्रभुत्व को जमाने का उस डायरेक्शन में, क्रीमिया क्रोएशिया के मामले में। तो इन दोनों के आपसी जो सहयोग है, उस सहयोग का रीजन क्या है? एक दूसरे को सपोर्ट करना कि भाई तू मेरी पीठ खुजा, मैं तेरी पीठ खुजाता हूं। यही इन दोनों के बीच में सपोर्ट का है। अमेरिका इसका विरोध कर रहा है, उसका कहना है कि भाई जो एक कॉमन जो चीज होनी चाहिए वो कॉमन चीज सबके साथ होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर सारे जितने भी देश हैं वो अपने अपने क्षेत्रों में सैन्यीकरण करना प्रारंभ करेंगे, तो जो समुद्री संचार मार्ग है उस संचार मार्ग में कहीं ना कहीं बाधा आनी शुरू होगी। तो ये तो पूरी शक्तियों और आसपास के जितने भी क्षेत्र हैं उन लोगों के बीच का आपसी आपने देखा होगा। अब अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको अमेरिका यानी यूएस के बारे में आपको पता चल गया कि यूएस इसका विरोध कर रहा है, यानी यूएस यूएस इसका विरोधी है। दूसरी तरफ में रूस की अगर हम लोग बात करें तो रूस चीन का समर्थक है। रूस क्या है? चीन का समर्थक है। अब हम लोग बात करते हैं भारत के दृष्टिकोण की और भारत का क्या नेशनल इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। वो सबसे पहली चीज, अगर हम लोग बात करते हैं कुछ देशों की, जैसे हम लोग बात करते हैं वियतनाम की, तो वियतनाम हमारा एक प्रमुख मित्र है उस क्षेत्र का, वियतनाम का। वहां पे हमारे साथ में बहुत बड़ी मित्रता है और हम लोगों ने बहुत सारे उनके साथ समझौते भी किए हैं और हमारा हित है। दूसरी तरफ अगर हम लोग बात करते हैं, भारतीय विदेश नीति में एक परिवर्तन हुआ था और उस परिवर्तन के अंतर्गत एक पॉलिसी आई थी जिसको हम लोग लुक ईस्ट पॉलिसी कहते हैं, यानी कि पूर्व की ओर देखो, ये पॉलिसी आई थी। इस पॉलिसी में परिवर्तन किया गया, इस पॉलिसी में परिवर्तन किया गया। केवल देखने से नहीं होता बच्चों, कुछ एक्ट भी करना पड़ता। मैं इस संदर्भ में बोल रहा हूं, आप सारे युवा छात्र छात्राएं किसी अन्य संदर्भ में मत देखिए और अभी फिलहाल पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस कीजिए और बाकी जो चीज़ें हैं वो सब के लिए समय मिलेगा, पहले इस पे देखिए। तो जो लुक ईस्ट देखना, इसको बदल करके क्या किया गया है, वो किया गया है एक्ट ईस्ट।
यानी इस पे आप एक्ट करें, कार्य करें। तो ऐसी दशा में भारत के लिए इस क्षेत्र पे कार्य करना बहुत आवश्यक है। क्यों आवश्यकता पड़ रही है ये भी आप समझ रहे होंगे कि भारत को ये आवश्यकता क्यों है, इस चीज को लेकर करके क्यों वो जो भारत है वो इस मामले में अपने सारी चीजों को देखना चाहता है और सारी चीजों को करना चाहता है। इसके पीछे रीजन है कि एक्ट ईस्ट की जो नीति है वो भारत ने सिंगापुर, वियतनाम के साथ-साथ कई सामरिक जो समझौते हैं वो किए हैं, कई सामरिक समझौते हुए हैं, कोई स्ट्रेटेजिकल जिसको हम लोग बोलें तो कई सामरिक समझौते किए गए हैं। क्योंकि एक्ट ईस्ट अभी अगर हम लोग बात करते हैं तो भारत अगर व्यापारिक क्षेत्र में अपने आप को बढ़ाना चाहता है और व्यापारिक दृष्टिकोण से अपने आप को समृद्ध करना चाहता है, अब जैसा कि आपको मालूम है कि भारत की जो इकोनॉमी जो पॉलिसी है वो इकोनॉमी पॉलिसी इस स्थान पे इसका बहुत बड़ा महत्व रहेगा कि जो ईस्ट है उस ईस्ट पे भारत अपना कार्य करे। तो उस दृष्टिकोण से भारत ने सिंगापुर और वियतनाम के साथ में बहुत सारे सामरिक समझौते किए हैं। हमने जो वियतनाम है इस वियतनाम को सैन्य सामग्री की खरीद के लिए बहुत बड़ी आर्थिक सहायता दी है। हमने ये कहा है कि आप आर्थिक सहायता से सैन्य सामग्री की खरीद कीजिए। अब इसके पीछे रीजन क्या है कि जो वियतनाम की संप्रभुता है उस संप्रभुता पे तो साथ हो ही। अगर आप देखते हैं तो भारत अगर विश्व के बाजार की आप बात करते हैं तो विश्व बाजार में कुछ ऐसी चीजें हैं जिन चीजों पे भारत अब क्या करना चाहता है, अपने आप को एक्सप्लोर करना चाहता है, अपनी चीजों को बढ़ाना चाहता है। जैसा कि आपको मालूम है कि कई देशों के साथ जो हमारे रक्षा सहयोग और समझौते हो रहे हैं उस समझौते में रक्षा सामग्री का उत्पादन भारत में होने की बात हो रही है और ये भी कहा गया है कि भारत न सिर्फ 2023 तक आत्मनिर्भर रक्षा सामग्रियों पे हो जाएगा बल्कि इनका व्यापार भी करना शुरू करेगा। जब भारत में इन चीजें बनेंगी तो इसका व्यापार भी करना शुरू करेगा और इनका व्यापार भी हो रहा होगा। ऐसी दशा में जो वियतनाम और जो ये दक्षिणी दक्षिण पूर्व एशिया है, इस दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में जो हमारे प्रोबेबल पार्टनर्स हो सकते हैं उनके साथ हमें स्ट्रेटेजिकल समझौता करना पड़ेगा। तो इनके साथ हमने क्या किया, कुछ स्ट्रेटेजिकल समझौता किया, कुछ इसमें रणनीतिक समझौते हम लोगों ने इनके साथ किए। तो ये रणनीतिक समझौते का ये पार्ट हुआ।
दूसरी चीज, तो इसके लिए हमने क्या किया, वियतनाम को, अब वियतनाम के पास में पहले हम लोगों ने आर्थिक सहायता देकर कर करके उनको सैन्य सामग्री की खरीद के लिए प्रोत्साहित किया। अगर हम लोग देखें तो ये इंडिया की इंडो पैसिफिक नीति है, तो इंडिया की जो इंडो पैसिफिक नीति है उसके अंतर्गत कार्य करने का प्रयास है। दूसरा, भारत कहता है कि भाई पूरे जो वर्ल्ड है उसमें जो सं, समुद्री संचार मार्ग है वो मुक्त होने चाहिए और सर्वसमावेशी होने चाहिए। सर्वसमावेशी का मतलब है कि अगर हम लोग बोले तो सस्टेनेबल, सस्टेनेबल फॉर ऑल, यानी कि सब लोगों के सस्टेन करने के लिए होना चाहिए। इसलिए यहां पे कोई भी समुद्री मार्ग पे किसी स्पेशल किसी भी कंट्री का अपना कोई प्रभुत्व नहीं होना चाहिए। दूसरी बात अगर कहें तो भारत ने एक चीज और भी कहा कि जो चीन है पाकिस्तान को सैन्य समझौता कर रहा है। जब जब इन्होंने वियतनाम को जब हमने सहायता प्रदान की तो चीन ने इसका ऑब्जेक्शन किया, क्योंकि चीन मानता है कि जो वियतनाम है, वियतनाम उसके जो संप्रभुता है उसके लिए खतरा है, और जो संप्रभुता है, सुरक्षा हित है, उसके लिए एक महत्वपूर्ण खतरा है, चीन का ये कहना है। जबकि भारत का ये, और इसलिए उसने क्या किया, भारत ने जब इनके साथ में वियतनाम के साथ समझौता किया तो इस वियतनाम के साथ सामरिक समझौते का चीन ने विरोध किया। भारत ने सीधा तत्, तत्काल उत्तर प्रदान किया और भारत ने कहा कि भाई चीन और पाकिस्तान की दोस्ती का जग जाहिर है और <coughs> पाकिस्तान के साथ भारत के जो सुरक्षा है वो किसी से छुपा हुआ भी नहीं है। 47 से अब तक लगभग तीन युद्ध इन दोनों देशों के बीच में हो चुके हैं। जो अघोषित युद्ध है ये तो कई बारी चलते रहता है। तो ऐसी दशा में चीन भारत के सुरक्षा हितों को तो नहीं ध्यान दे रहा, भारत के किसी भी सुरक्षा हित के मामले में वो अपना आंख मूंद ले रहा है, और दूसरी तरफ ये सोच रहा है कि भारत उसके सुरक्षा हित को ध्यान में रखते हुए वियतनाम से समझौता ना करे। चीन कह रहा है कि हमारे जो सेंटिमेंट्स हैं उन सेंटिमेंट्स को आप ध्यान में रखिए। भारत ने कहा कि भाई सेंटिमेंट्स का ध्यान तब रखा जाता जब आपकी तरफ से भी ये पहल होती, आप हमारे सेंटिमेंट्स की धज्जियां उड़ा रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि हम आपके सेंटिमेंट्स का ध्यान रखें, ये जरूरी नहीं है। तो इसलिए भारत ने कहा कि हमें आपकी जो, जैसे आप विश्व व्यापार में, चूंकि अभी चाइना अगर आप देखते हैं तो सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है वर्ल्ड की, तो जब सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और आप फर्स्ट लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने के लिए प्रयास कर रहे हैं और अपने सारे मार्केट्स को ढूंढ रहे हैं, तो इंडिया भी जो सिक्स्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है वो भी तो ऊपर आने का प्रयास करेगा। तो ऐसी दशा में हमें भी अपने मार्केट्स पे फोकस करना होगा और साथ-साथ हमारे सुरक्षा हित भी इससे जुड़े हुए हैं। इसलिए चीन का जो अगर हम लोग देखें, और दूसरी तरफ चीन क्या कर रहा है, हिंद महासागर में भी अपने प्रभाव को बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। आपने देखा होगा श्रीलंका के साथ उसने समझौता किया और, और कई जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में अपना सैन्यीकरण तक करने का प्रयास किया। तो ऐसी दशा में उसके काउंटर करने के लिए हमें भी क्या करना पड़ेगा, दक्षिण सागर चीन में जो दक्षिण सागर चाइना सी है उसमें हम लोगों को भी क्या करना पड़ेगा, अपनी उपस्थिति को सुदृढ़ करना पड़ेगा। तो ये आप बोल सकते हैं कि ये एक काउंटर पार्ट है जो कि हम लोग देख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, जो एक्ट ईस्ट है, इस एक्ट ईस्ट का ये महत्वपूर्ण रास्ता है। इसी से हमारे यहाँ से क्या जा पाएगा, हमारा एक्ट ईस्ट हो पाएगा, ताकि हम विश्व व्यापार में जो भारत की भागीदारी है उसको बढ़ा सकें और इसको हम लोग जो चीन की बढ़ती हुई शक्ति है, जो वो क्षेत्र है, उस प्रभाव क्षेत्र को सीमित कर सकें। संभवतः इसीलिए भारत ने क्वाड में भी पार्टिसिपेशन किया और क्वाड में जापान को भी इसीलिए शामिल किया। चाइना जापान के भी अगेंस्ट था कि आप क्वाड में उसको क्यों शामिल कर रहे हैं। जो सैन्य अभ्यास हुआ था उस सैन्य अभ्यास में वो उसको रोकने का प्रयास कर रहा था। तब भारत पहले तो जापान को चाइना के इससे नहीं बुला रहा था कि भाई चाइना बुरा मान जाएगा, लेकिन अब लगता है कि बुरा मान जाए तो मान जाए, जब आप हमारी बात नहीं सुन रहे हैं तो हमें भी आपकी बात को सुनने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये है पूरे के पूरे South China सी के अभी तक के विवादों की रूपरेखा और अभी तक के जो विवाद हैं। बच्चों, मैं आपको अगली जो क्लास है उस अगली क्लास में मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, तो जैसा कि मैंने बताया कि अब आप लोगों को मैं पढ़ाने वाला हूं अगली क्लास में जो अगला डिस्प्यूट सेशन है सीरीज टू, उसमें हम लोग देखेंगे नए मुद्दे को, जिसमें हम लोग सर क्रीक विवाद, नेपाल के साथ जो विवाद है, मतलब तीन देशों के साथ हम लोग विवाद को देखेंगे। ये तो चीन के साथ हमने विवाद देखा, अब आगे आने वाले सेशंस में मैं तीन और देशों के साथ विवाद बताऊंगा। नेपाल के साथ विवाद जो आ, आ, काला पानी विवाद जिसको हम लोग कहते हैं, काली रिवर से है काला पानी विवाद। दूसरा जो विवाद है वो विवाद हम लोग देखेंगे तीस्ता रिवर जो बांग्लादेश से जुड़ा हुआ मामला है। और तीसरा हम लोग देखेंगे जो कि जुड़ा हुआ मामला किससे है, तो वो जुड़ा हुआ मामला है पाकिस्तान के साथ सर क्रीक विवाद। तो बच्चों, आशा करता हूं कि आप लोगों को ये जो सीरीज है इंटरनेशनल जो डिस्प्यूट सीरीज हैं, उन सीरीज बहुत अच्छी लग रही होगी, इन चीज़ें समझ में आ रही होंगी और कई विवादों को जिसकी आपको जानकारी ना हो उनकी सूक्ष्मता के साथ में मैं डिस्कशन करने वाला हूं। आशा करता हूं कि आप पहले जैसे मेरी क्लासेस में अपना सहयोग दे रहे थे, जो आपने आ, मुझे आप आ, का सहयोग मिला वो सहयोग आगे भी जारी रहेगा। आप बच्चों मुझे T dot me Unacademy underscore Nishant Srivastava पे फॉलो कर सकते हैं, स्पेक्ट्रा निशांत सेवन थ्री थ्री नाइन पे आप मुझे ऐप पे फॉलो कर सकते हैं। और बच्चों आप अगर इंटरनेशनल रिलेशन और बाकी मेंस से रिलेटेड सारी चीज़ों को करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़िए, सब्सक्रिप्शन लीजिए, तो मेरे कोड का यूज़ करके लीजिए, मैं आपको तैयार कराऊंगा वर्ष दो हज़ार इक्कीस और बाईस के लिए सारी चीज़ों को हम लोग तैयार करेंगे। ऐप पे भी मेरी जो क्लासेस चल रही हैं उन पे भी क्विज सीरीज़ भी चल रहे हैं, तो आशा करूंगा कि उस पे भी आप लोग क्विज और सारी चीज़ों को देखते रहेंगे। उस पे लगभग सप्ताह में तीन दिन तक तो कम से कम उसमें क्विजेस और क्वेश्चन प्रैक्टिस होते हैं, उस पर जरूर देखिए। उसके लिए आप मुझे स्पेक्ट्रा निशांत सेवन थ्री थ्री नाइन के लिंक पे फॉलो कीजिए और मेरे साथ जुड़िए। हम लोग सारे कंप्लीट जो टॉपिक है उन सारी चीज़ों का अध्ययन करेंगे। बच्चों आप मेरे साथ अगर जुड़ेंगे और सब्सक्रिप्शंस के साथ में जुड़ेंगे तो फिर हम लोग एक अलग से पीडीएफ और जो नोट्स होंगे उन नोट्स की भी व्यवस्था करेंगे कि कैसे आपको वो नोट्स मिल सके, कैसे सारी चीज़ें मिल सके, इनकी मैं व्यवस्था आप लोगों के साथ करूंगा। तो आशा करता हूं कि आप लोग मेरे साथ अगली सीरीज़ में जल्दी ही मिलेंगे। तो बच्चों अगली सीरीज़ के में आप लोगों के साथ मिलने की साथ में इसी अपेक्षा के साथ धन्यवाद करता हूं। Thank you very much, धन्यवाद।